हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एक UNIQUE TRADING PATTERN के ऊपर, जिसके बेसिस पे आप आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। वो आपको ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा और वो ट्रेडिंग डिसीजंस आपको प्रॉफिटेबल ट्रेड बना के देगा। तो चलिए देखते हैं कि हमारा UNIQUE TRADING PATTERN क्या है, जिसके जरिए से आप आसानी से मार्केट से प्रॉफिट डिराइव कर सकते हैं, प्रॉफिट निकाल सकते हैं। चलिए उसको सीखते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका है सन फार्मा का चार्ट है, डेली चार्ट है। यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम का चार्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। जो भी टाइम फ्रेम आपको सूटेबल लगता है वहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हमने डेली चार्ट लिया क्योंकि डेली चार्ट में जो पैटर्न बन के आता है वो काफ़ी आसानी से पैटर्न बन के आता है, जो कि आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। और जब ये पैटर्न आपको समझ में आ जाएगा तो इसका इस्तेमाल आप आवरली चार्ट 30 मिनट, 5 मिनट, 15 मिनट किसी में भी कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे अभी छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो ये पैटर्न समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। सबसे पहले पैटर्न हमें समझाने के लिए डेली चार्ट पे आना पड़ा, उसके बाद इंप्लीमेंटेशन के लिए आप यहाँ पे कोई भी टाइम फ्रेम में जा सकते हैं। ये हमारा trading strategy क्या है, ट्रेडिंग पैटर्न क्या है, वो समझने से पहले मैं यहाँ पे आपको एक रियल लाइफ एग्जांपल बताना चाहूँगा। सपोज that आप किसी बस स्टॉप पे खड़े हैं और बस आया और आप किसी कारणवश उस बस में नहीं चढ़ पाए, उस बस को नहीं पकड़ पाए, तो आप क्या करोगे? उस बस के पीछे भागोगे या फिर बस स्टॉप पे रुक के दूसरे बस का इंतजार करोगे? तो वाइज डिसीजन क्या होगा कि हम बस स्टॉप पे रुक के दूसरे बस का इंतजार करेंगे। अगर हम उसी बस के पीछे भागेंगे उस बस को पकड़ने के लिए तो क्या होगा, एक्सीडेंट होने के चांसेस इंक्रीज हो जाएंगे, आपका वहां पे भारी नुकसान हो सकता है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे स्टॉक मार्केट में भी क्या करेंगे कि जब भी हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है या फिर हमें ब्रेकडाउन देखने को मिलता है, यानी कोई अपसाइड या डाउनसाइड मोमेंटम देखने को मिलता है, अगर हम उसको सही टाइम पे आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं या फिर अगर हम उसको लेट आइडेंटिफाई करते हैं तो उस ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन के पीछे हमें नहीं भागना है, हमें सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करके रख लेना है, यानी जो कि आपका app as a bus stop के रूप में काम करेगा। और वहाँ पे हम दोबारा प्राइस आने का वेट करेंगे और दोबारा प्राइस आएगा तो वहाँ पे हम एंट्री लेंगे, हम ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन के पीछे नहीं भागेंगे। अगर आप इसके पीछे भागोगे तो आपका जो पहला चीज़ होगा, जो रिस्क रिवॉर्ड है, वो आपके फेवर में नहीं होगा।
और यहाँ पे जो लॉसेस के चांसेस है वो भी आपके इंक्रीज हो जाएंगे और कई बार यहाँ पे आप आसानी से TRAP में फंस सकते हैं। अगर आप इम्पेशेंट हैं और ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के पीछे भागते हैं तो आपके TRAP में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के पीछे नहीं भागेंगे, हम सही जगह का वेट करेंगे। और यही चीज़ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूँ। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर हम चार्ट पे देखें तो ये जो लेवल है ये हमारा क्या काम कर रहा है, ये हमारा रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, यानी ये हमारा रेसिस्टेंस लेवल है। अब उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे प्राइस आपका इस रेसिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला है। That means यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला है, यहाँ पे हमें क्लियर कट ब्रेकआउट देखने को मिला है। अब इसके बाद क्या हुआ, यहाँ तक तो ये लाइन रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। अब इसके बाद ये क्या बन गया, यहाँ पे रेसिस्टेंस आपका किस में कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। लेकिन ये जो लाइन है, ये जो लेवल है, अभी भी उतना ही इंपॉर्टेंस रखता है। बस ये जो पहले रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था वो किस में कन्वर्ट हो गया, वो सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। अगर हम यहाँ पे बाई चांस इस लेवल के आसपास इस ब्रेकआउट को आइडेंटिफाई किए हैं या फिर यहाँ पे आपको सेफ साइड की तरफ जाना है, तो जो पहली बार जो ब्रेकआउट देता है उसके पीछे नहीं भागना, या फिर अगर आप यहाँ पे लेट आइडेंटिफाई किए हो, सपोज that आप इस लेवल पे आइडेंटिफाई किए हो, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, अगर आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करोगे तो स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा, एसएल आपका काफ़ी बिग हो जाएगा। फिर अगर आप टारगेट प्राइस सेम अमाउंट का भी रखते हैं तो काफ़ी ऊपर टारगेट प्राइस हो जाएगा, यानी यहाँ पे हमारा रिस्क इंक्रीज हो जाएगा। तो इस ब्रेकआउट के पीछे हम नहीं भागेंगे। अगर हम सही टाइम पे एंट्री ले लेते तो ठीक था, लेकिन हमें कंफर्मेशन के लिए ही वेट करना पड़ेगा। कंफर्मेशन हमें यहीं पे मिला और अगर हम एंट्री लेंगे भी तो इस लेवल के आसपास हमें एंट्री लेने का मौका मिलेगा, जो कि बहुत लेट एंट्री होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो लेवल है ये हमारा सपोर्ट बन गया। अब हम क्या करेंगे, वेट करेंगे, प्राइस जब सपोर्ट लेवल के करीब आएगा और वहां से वो अपसाइड मूव दिखाना स्टार्ट करेगा तो हम यह क्या करेंगे, हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब देखिए वापस से प्राइस आपका नीचे आया और इस सपोर्ट लेवल को टच किया और इसको ब्रेक करके नीचे गया, लेकिन जैसे ही सपोर्ट लेवल के नीचे आया यहाँ पे बायर्स ने जबरदस्त एंट्री मारा और प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट हो गया। और जैसे ही प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट हो गया, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम क्लियर कट बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये पॉइंट आपका एसएल के रूप में काम करेगा और ये जो हाईएस्ट पॉइंट था, जो हाई बनाया था, वो यहाँ पे मेरा टारगेट प्राइस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो ये मेरा टारगेट हो जाएगा, ये मेरा एसएल हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप आसानी से ट्रेड ले सकते हैं। हमें ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन के पीछे नहीं भागना है, ये सही तरीका है जहाँ पे आप अपना ट्रेड ले सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे एक और मौका दिया है, फिर प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे हाई फॉर्म किया है और फिर प्राइस आपका नीचे आके इसी सपोर्ट लेवल को टच किया। तो यहाँ पे भी हम बाई साइड की तरफ एंट्री आसानी से ले सकते थे और ये जो पॉइंट है ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। अब यहाँ पे हमारा जो टारगेट प्राइस होगा, जो फ्रेश हाई बना है, ये यहाँ पे हमारा अब टारगेट के रूप में काम करेगा और देख सकते हैं इस टारगेट प्राइस को भी इसने हिट कर दिया, यानी सेम सपोर्ट लेवल हमें दो बार ट्रेडिंग का मौका दिया और दोनों बार हमें ज़बरदस्त प्रॉफिट यहाँ से मिलता हुआ दिखा। तो इसी तरीके से आपको ट्रेड करना है। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे ये फिर से क्या फॉर्म किया, रेसिस्टेंस लेवल फॉर्म किया और फिर यहाँ से प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट कर दिया है। अब क्या हुआ, प्राइस आपका वापस से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पे इसने क्या किया, इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके इसको वापस से फिर से सपोर्ट लेवल बना दिया है। अब देखिए जो कैंडल यहाँ पे ब्रेक किया वो डायरेक्ट आपका क्लोजिंग यहाँ पे दिया है। तो अगर हमें एंट्री लेना भी होगा तो इस लेवल के आसपास एंट्री लेंगे, जो कि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हायर लेवल पे यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ब्रेकआउट के पीछे नहीं भागेंगे। अगर हम यहाँ पे भागते हैं तो यहाँ पे हमारा बाई साइड की तरफ पोजीशंस होगा, एसएल यहाँ पे होगा, तो देख सकते हैं एसएल कितना बिग हो जाएगा और टारगेट प्राइस हमें इस स्टॉप लॉस के अकॉर्डिंग नहीं मिल पाएगा। एज ए रिजल्ट यहाँ पे हमारा रिस्क फैक्टर इंक्रीज हो जाएगा, रिस्क रिवॉर्ड मेरे फेवर में नहीं होगा, इसलिए यहाँ पे हम एंट्री नहीं लेंगे। हम क्या करेंगे, हमें एक सपोर्ट लेवल मिल गया जो कि पहले रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, अभी हमारा सपोर्ट लेवल मिल गया। अब अगर प्राइस आपका इस लेवल के आसपास आता है तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और देखिए आपका एक बार यहाँ पे आया लेकिन इस सपोर्ट लेवल को टच नहीं किया, दूसरी बार यहाँ पे आया, इस सपोर्ट लेवल को टच किया और जैसे यहाँ से प्राइस आपका ऊपर जाने लग गया, हम इस लेवल के करीब क्या कर सकते हैं, क्लियर कट हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। किस तरफ, बाई साइड की तरफ एंट्री यहाँ पे ले सकते हैं और ये जो पॉइंट होगा ये मेरा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। उसके बाद हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, ये जो लेवल था जो भी हाई बनाया था ये हमारा टारगेट प्राइस होगा। ऊपर गया, इस टारगेट प्राइस को भी हिट किया और फिर से आपका इसी तरह का ब्रेकआउट दिया है जहां पे हम एंट्री नहीं ले सकते हैं, तो यहाँ पे भी हम वही सेम तरीके से इंतजार करेंगे। तो ऐसे ही आपको किसी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन के पीछे नहीं भागना, इसी तरीके से आपको एक सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल पकड़ के बैठे रहना, उसके करीब आएगा तो हम एंट्री लेंगे। अगर बाई चांस इस सपोर्ट लेवल के करीब नहीं आया, इससे ऊपर ही यहाँ से निकल गया, तो हम क्या करें, यहाँ पे छोड़ देंगे। हमें ट्रेडिंग नहीं लेने का कोई फाइन तो लगता नहीं है, ट्रेडिंग छोड़ देंगे। अगर हमें सही ट्रेड नहीं मिलता है तो हम ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे। ऐसा जरूरी नहीं है कि भाई अगर आप ट्रेड नहीं लोगे तो आपको सेबी या फिर एनएसई फाइन मार देगा, कुछ नहीं होता है। तो बेहतर है कि लॉस करने से बेहतर है कि हम यहाँ पे ट्रेडिंग अवॉइड कर दें। जब हमारे मन के मुताबिक ट्रेड नहीं मिलता है तो हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। अब यहाँ पे हम वापस से आ गए टीसीएस के डेली चार्ट पे। अब टीसीएस के डेली चार्ट को अगर आप देखो तो सबसे पहले क्या हुआ, यहाँ पे प्राइस ऊपर गया है और यहाँ पे आपका एक रेसिस्टेंस लेवल बनाया है। अब यहाँ से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट हो गया है।
अब अगर आपने यहाँ पे लेट एंट्री आइडेंटिफाई किया है तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। हम कब करेंगे, हम यहाँ पे वेट करेंगे दोबारा जब ये वापस से इस रेजिस्टेंस लाइन के करीब आएगा या फिर इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, तो हमारा दूसरा तरीका होगा जो कि हमने पहले डिस्कस कर लिया। तो यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जाम्पल को देखते हैं। जो दूसरा एग्जाम्पल हमारा वो है टीसीएस का डेली चार्ट। यहाँ पे भी हम डेली चार्ट पे आ रहे हैं क्योंकि हमें कैंडल में मैच्योरिटी चाहिए, थोड़ा सा समझने में आपको आसानी हो इसलिए हम यहाँ पे लिए। अब यहाँ पे हम इसको थोड़ा अलग तरीके से समझते हैं। प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे रेजिस्टेंस लाइन फॉर्म किया है। अब यहाँ से प्राइस नीचे गिरना स्टार्ट किया, तो हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, जो ब्रेकडाउन दिया इसके पीछे नहीं भागेंगे। हम क्या करेंगे, ये हमारे लिए अभी भी रेजिस्टेंस लेवल ही है, हम क्या करेंगे, दोबारा वेट करेंगे। अगर प्राइस आपका इस रेजिस्टेंस लाइन को टच करके वापस से नीचे जाना स्टार्ट करेगा तब हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, अदरवाइज हम सेल साइड की तरफ एंट्री नहीं लेंगे। तो यहाँ पे हम वेट करें और देख सकते हैं प्राइस नीचे आया, वापस से आया और इस रेजिस्टेंस लाइन को टच किया और वहां से नीचे जाना स्टार्ट कर दिया। इस लेवल करीब हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये हमारा सेल साइड की तरफ एंट्री पॉइंट होगा और ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। और टारगेट प्राइस की बात करें तो लगभग इस पॉइंट करीब टारगेट प्राइस रखेंगे जिसको इसने आसानी से हिट कर दिया है। उसके बाद वापस से ये अच्छा खासा गिरावट दिखाने के बाद वापस से गया और इस रेजिस्टेंस लाइन को टच किया और यहाँ पे इसने ब्रेक किया, लेकिन जो कैंडल ब्रेक किया उसके बाद बायर्स का सपोर्ट नहीं मिला, फिर प्राइस नीचे आया, यानी ज़्यादा देर तक इस रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर नहीं टिका, फिर गिरना स्टार्ट कर दिया। जैसे गिरना स्टार्ट किया इस लेवल के आसपास हम क्या कर सकते हैं, दोबारा से सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। ये हाईएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। अब जो हमारा टारगेट प्राइस होगा यही लेवल होगा जहां पे हमने प्रीवियस टाइम प्रॉफिट बुक किया था और इस टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया है। अब इन द मीन टाइम इसके बीच में भी कुछ यहाँ पे हुआ है, उसको भी समझते हैं। प्राइस यहाँ से आपका नीचे आया फिर ऊपर गया। अब यहाँ पे भी एक आपका रेजिस्टेंस लाइन का फॉर्मेशन किया, रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया है। तो जैसे हमने यहाँ पे किया था कि पहली बार रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन यहाँ पे हुआ था और यहाँ से नीचे जाने के बाद हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे, इस ब्रेकडाउन के पीछे हम नहीं भागेंगे, यहाँ पे हम वेट करेंगे। दोबारा जब प्राइस आपका इस रेजिस्टेंस लाइन के करीब आएगा और इस रेजिस्टेंस लेवल को अगर वो रिस्पेक्ट करेगा तो यहाँ पे हम गिरावट के लिए जाएंगे। तो इस लेवल के करीब आने के बाद यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और टारगेट हमारा सेम लेवल करीब होगा। चाहे आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लो या फिर यहाँ पे एंट्री लो, टारगेट सेम होगा और इसने टारगेट को आसानी से हिट कर दिया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा और आपको अलग तरीके से समझना है। अब क्या किया है, यहाँ पे देखिए प्राइस यहाँ से ऊपर गया, यानी इसको ये सपोर्ट लेवल बना दिया। अब यहाँ पे वापस से नीचे आया और इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करते हुए प्राइस नीचे आ गया।
तो बाई चांस अगर आपने यहाँ पे लेट एंट्री किया कि यहाँ पे सपोर्ट लेवल हमारा रेजिस्टेंस में कन्वर्ट हो गया या फिर किसी कारण बस यहाँ पे हम एंट्री नहीं ले पाए, तो क्या करेंगे हम यहाँ पे या फिर यहाँ पे लेट एंट्री नहीं लेंगे, हम वेट करेंगे क्योंकि हमारे पास एक रेजिस्टेंस लेवल है। अगर इसके करीब वापस से प्राइस आएगा, जिसके बाद आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो हम वापस से सेल साइड की तरफ पोजीशंस ले सकते हैं, हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे। और देखिए उसके बाद प्राइस आपका वापस से इस रेजिस्टेंस लाइन के करीब आया, तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये जो हाईएस्ट पॉइंट है ये एसएल के रूप में काम करेगा और जो प्रीवियस लो था ये हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा, जिसको आसानी से इसने हिट कर दिया। तो इस तरीके से हम यहाँ पे प्रॉफिट बनाएंगे, किसी भी ब्रेकडाउन या फिर ब्रेकआउट के पीछे नहीं भागेंगे। इस तरीके से अगर आप ट्रेड करेंगे तो अपने ट्रेड को काफ़ी हद तक प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। हमारा रिस्क छोटा सा होता है लेकिन रिवॉर्ड काफ़ी बिग होता है और ये UNIQUE TRADING STRATEGY आपको कोई नहीं बताएगा जिसमें हमें रियल टर्म्स में प्रॉफिट मिलता हुआ दिखता है। और हम वही सारा trading STRATEGY आपके साथ शेयर करते हैं जिसमें आपको लाइव मार्केट में प्रॉब्लम फेस करने को मिलता है, जिसके बेसिस पे आप रियल टर्म्स में प्रॉफिट बना सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। साथ ही साथ अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।